नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे चैनल Analysis science में स्वागत किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम यहाँ पर जो है BSc first semester BSc first semester examination 2023 के जो है नई शिक्षा का नई शिक्षा नीति के अनुसार जो है यहाँ पर एन ई पी अर्थात नई शिक्षा नीति के अनुसार जो Physics का पेपर है उसी के बारे में पढ़ेंगे। जो है यहाँ पर Physics का पेपर है mathematical physics, mathematical physics and Newtonian mechanics, इसी के बारे में हम पढ़ेंगे और इसके Model paper बताएंगे कि ऐसे पेपर में यहाँ आएगा। अब यहाँ पर जो है तीन घंटे का पेपर नहीं होता, अब दो घंटे का ही पेपर होता है, जहाँ पर मैक्सिमम मार्क जो है वह पचहत्तर अंकों का होगा। चलिए यहाँ पर आप पेपर को शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए टाइम दिया गया है, टाइम होगा यहाँ पर दो घंटे का पेपर होगा आपका, मैक्सिमम मार्क जो है वह पचहत्तर अंकों का होगा। चलिए यहाँ पर हम नोट में क्या दिया गया है इसको पढ़ लेते हैं। नोट में दिया गया है यहाँ पर question paper, question paper is divided into three section, या question paper three divide three section A B and C, या क्वेश्चन पेपर जो है वह थ्री सेक्शन में डिवाइड है। Attempt question from each section are directed, अर्थात कह रहा है जो इसमें सभी खंडों के जो प्रश्नों का उत्तर जो है वह निर्देशानुसार दीजिए। अर्थात इस यह प्रश्न जो है तीन खंडों में विभाजित होगा, जहां खंड आ या खंड बा या खंड सा या सेक्शन ए सेक्शन बी या सेक्शन सी। यहाँ पर चलिए यहाँ पर अब सबसे पहले हम सेक्शन ए पढ़ेंगे। सेक्शन ए है यहाँ पर, सेक्शन ए, ए है खंड आ, very short answer type question. यहाँ पर very short answer type question, इसे हम मतलब उत्तरीय प्रश्न कहेंगे हिंदी में। चलिए इसमें से पढ़ते हैं। चलिए यहाँ पर सेक्शन ए में देखते हैं इसमें नोट में क्या दिया गया है। इसमें नोट में दिया गया है कि answer, answer any three out of five sub question, each sub question carries three marks. अर्थात कह रहा है सेक्शन ए में जो है पांच क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको तीन ही क्वेश्चन का आंसर देना है और एक क्वेश्चन का मार्क जो होगा आप आंसर देंगे तो उसका तीन मार्क्स मिलेगा। अर्थात आपको सेक्शन से तीन क्वेश्चन करेंगे तो तीन गुणे तीन, अर्थात आपको यहाँ से नाइन मार्क्स आपको यहाँ से मिलेंगे, यहाँ से नाइन मार्क्स मिलेंगे। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन इसमें से जो है सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक भी इसको पढ़ लीजिए, इसमें से सभी ढेर क्वेश्चन आपको जो है पेपर में सभी फंस जाएंगे। चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। पहला, पहला क्वेश्चन यहाँ पर है वन का ए है, यहाँ पर डिफाइन कीजिए। यहाँ पर define inertial and non inertial frame of reference, अर्थात inertial and non inertial frame of reference क्या है, इसके बारे में आपकी डिफिनीशन लिखनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है यहाँ पर state Hooke's law of elasticity, अर्थात हुक्स लॉ क्या है, आपको इसकी जो है इसकी स्टेटमेंट लिखनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ते हैं। यहाँ पर जो है कि write, write Kepler law of planetary motion, अर्थात write Kepler law of planetary motion, अर्थात केपलर लॉ का जो है तीनों नियम आपको लिखना है ग्रहों का, उसी का यहाँ पर आपको नियम लिखना है केपलर लॉ का। चलिए क्वेश्चन नंबर डी पढ़ते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर डी दिया गया है define, define moment of inertia, explain its significance. आपको जो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया की डिफिनीशन देनी है और उसके सिग्निफिकेंस को आपको एक्सप्लेन करना है यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर अब ई पढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर ई है, पर distinguish between progressive and stationary waves क्या है, अर्थात आपको प्रोग्रेसिव और स्टेशनरी वेव के जो है बीच का अंतर आपको यहाँ पर देना है, यहाँ पर अंतर आपको बताना है। चलिए यहाँ पर अब सेक्शन ए समाप्त हो गया। चलिए अब सेक्शन बी पढ़ते हैं। यहाँ पर सेक्शन बी है, सेक्शन बी है खंडबाजी से कहेंगे हिंदी में, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन यहाँ पर हम कहेंगे, वो very short answer type question है या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, इसे हम लघु उत्तरीय प्रश्न भी कहा जाता है। चलिए यहाँ पर हम क्वेश्चन को इसमें से पढ़ते हैं। इसमें सबसे पहले नोट में क्या दिया गया है, दूसरे में दिए गए हैं नोट में answer any four out of seven sub question, each sub question carries nine marks. यहाँ से जो है दिया गया है कि जो है सेक्शन बी में आपको सात क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिनमें से आपको चार ही क्वेश्चन क्वेश्चन का आंसर देना है। आपको सात क्वेश्चन दिए जाएंगे, चार क्वेश्चन का आप आंसर देंगे यहाँ पर बस। और यहाँ पर अगर आप एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आपको नाइन मार्क्स मिलेंगे, अर्थात आप चार क्वेश्चन का आंसर देंगे तो चार गुणे नाइन, अर्थात आपको नौ चौक छत्तीस मार्क्स आपको सेक्शन बी से, सबसे ज़्यादा मार्क आपको सेक्शन बी से मिलेंगे। चलिए यहाँ पर आप क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन यहाँ से है, नंबर ए है prove that the transformation of contravariant vector from a group, अर्थात जो है कंट्रावेरिएंट की जो ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी है उसको आपको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ए है। चलिए यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर बी पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बी है यहाँ पर what are a central force, what are a central force क्या है, give two example of such a force. यहाँ पर आपको सेंट्रल फोर्स की डिफिनीशन लिखनी है और उसके दो एग्जाम्पल आपको दिखाना है यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर सी पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सी है यहाँ पर define define the quality factor and relaxation time, अर्थात आपको क्वालिटी फैक्टर क्या है और रिलैक्सेशन टाइम की और आपको डिफाइन करना है यहाँ पर। यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको लगा लीजिएगा। Question number D, question number D है यहाँ पर डेराइव, डेराइव कीजिए Newton's law of gravitation with the help of Kepler's law. Kepler's law का किसी सहायता से आप न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को डेराइव करना है यहाँ पर। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ई पढ़ते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ई है डिफाइन कीजिए यहाँ पर define the gradient and divergence and curl of scalar function, अर्थात आपको ग्रेडियंट, डिवर्जेंस और कर्ल तीनों की जो है आपको डिफिनीशन यहाँ पर लिखनी है। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर एफ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एफ है what are a conservative and non conservative force, अर्थात आपको कंजर्वेटिव फोर्स और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स क्या है इसके बारे में लिखना है और साथ ही साथ दिखाना है कि so that so that the curl of conservative force is zero, अर्थात जो है curl of conservative force is zero होता है, इसको दिखाना भी है आपको यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर अब जी पढ़ते हैं इसमें का। क्वेश्चन नंबर जी है यहाँ से prove that y equal to three K one minus two sigma, या इलास्टिसिटी चैप्टर का जो है प्रत्यास्था का चैप्टर के यहाँ से एक यहाँ से डेरिवेशन है, इसको प्रूव करना है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में कई बार आ चुका है। चलिए अब यहाँ से हम सेक्शन सी पढ़ते हैं। सेक्शन, सेक्शन सी सेक्शन सी है खंड सा, जिसे हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पढ़ेंगे, इसे हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कहते हैं। चलिए यहाँ पर अब क्या है, तीसरे में नोट में क्या दिया गया है, नोट में पढ़ लेते हैं। इसमें दिया गया है answer any two sub question out of four sub question, each sub question carries यहाँ पर फिफ्टी मार्क्स दिया गया, फिफ्टीन मार्क्स दिया गया है। अर्थात सेक्शन सी में आपको जो है चार क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिसमें से आपको दो ही क्वेश्चन का आंसर देना है। आप अगर यहाँ से दो क्वेश्चन का आंसर देंगे तो आपको जो है यहाँ से तीस मार्क्स मिलेंगे, अर्थात तो एक क्वेश्चन का आंसर देंगे तो पंद्रह मार्क्स मिलेंगे, दो का देंगे तो आपको तीस मार्क्स यहाँ से मिलेंगे। चलिए अब यहाँ से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन यहाँ से है, क्वेश्चन नंबर वन का ए है पहला, यहाँ तीसरे का पहला है यहाँ पर A, so that the so that a symmetric tensor of rank two has at most one by two N N plus one different components in a n dimensional vector space. आपको यह दिखाना है सिमेट्रिक टेंसर की रैंक टू का यूज करके one upon two N N plus one, यहाँ से आपको सिद्ध करना है। चलिए अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर बी पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बी, यहाँ से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, या बहुत बार पेपर में आ चुका है। क्वेश्चन नंबर बी है यहाँ पर state and proof, state and proof the theorem of, यहाँ से आपको स्टेटमेंट लिखनी है और प्रूफ करनी है थ्योरम को। पहला है यहाँ पर parallel axis, parallel axis and perpendicular, दूसरा है perpendicular axis for rotating body, अर्थात रोटेटिंग बॉडी के लिए पैरेलल एक्सिस और परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर एक्सिस की जो है आपको यहाँ पर थ्योरम लिखनी है, स्टेटमेंट लिखनी है और उसका प्रूफ भी करना है यहाँ पर। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सी पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सी है इसमें का give theory of, give theory of force acceleration and discuss the sharpness of resonance. यहाँ पर थ्योरी ऑफ फोर्स एक्सेलरेशन लिखना है और डिस्कस करना है आपको शार्पनेस ऑफ रिजोनेंस के बारे में। चलिए यहाँ पर अब क्वेश्चन नंबर डी पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर डी है यहाँ पर डिफाइन कीजिए, यहाँ पर डिफाइन कीजिए satellite, geo stationary satellites and find the expression for kinetic energy, potential energy and total energy of satellite moving around earth. यहाँ पर आपको सैटेलाइट और जियो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की आपको डिफिनेशन देखनी है और उसमें एक्सप्रेशन भी प्राप्त करना है काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी ऑफ सैटेलाइट की। चलिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बता दें आपको इस चैनल पर B A, B S C, M A, M S C आज सभी का पेपर का आपको यहाँ से वीडियो भी मिल जाएगा। अगर आप इस पेपर का पीडीएफ चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक दिया गया है, आप उसको ज्वाइन कीजिए, वहाँ आपको इस पेपर का जो है पीडीएफ मिल जाएगा। चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।